नमस्कार दोस्तों, प्रीवियस एग्जाम सीरीज के अंतर्गत मैं चंद्रहास एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। प्रीवियस एग्जाम सीरीज के अंतर्गत हम विशेष रूप से वो प्रश्न करवा रहे हैं जो पिछले सालों के अंदर ssc वाले ने और railway वाले ने आपसे किए थे। वो प्रश्न जो फिर से निकट भविष्य में आगामी जो परीक्षाएं होंगी उनके अंदर फिर से आने की उम्मीद है, वो प्रश्न हम प्रीवियस एग्जाम सीरीज के अंतर्गत करवा रहे हैं। हम आशा करते हैं कि आपको प्रीवियस एग्जाम सीरीज पसंद आ रही होगी, अच्छी लग रही होगी। अच्छी लगने और पसंद आने का ये मतलब नहीं है कि आपको बस अच्छी लग रही है, आपको तब समझ में आएगी, आपके अच्छे तरीके से माइंड में बैठेगी सभी बातें, सभी प्रश्न समझ में आएंगे, तब हम मानेंगे कि हाँ समझ में आ रही है। लेकिन हम आपसे एक परम रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि आप साथ के साथ में नोट्स बनाते हुए चलिएगा और जब एग्जाम आएगा उससे दो चार दिन पहले जो आपने नोट्स बनाए हैं उनको एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। बहुत बड़ा फायदा आपको होगा हकीकत में। सफलता पाने के लिए ऐसा नहीं है कि आपको एक दो महीने एक दो महीने में अच्छे तरीके से मेहनत कर लेंगे सफलता मिल जाएगी। नहीं भैया, बहुत ज़्यादा स्टूडेंट ऐसे हैं जो लगातार छः छः महीने से, सात सात महीने से, एक एक साल से मेहनत कर रहे हैं, तो उनकी मेहनत भी बेकार नहीं जाएगी। ध्यान रखना, मेहनत के लिए आपको टाइम लगेगा। ऐसा नहीं है कि आप एक दिन में सब कुछ पढ़ गए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। लगातार आप लंबे समय तक मेहनत कीजिए, सफलता आपके कदम अवश्य चूमेगी यदि आप मेहनत करते हैं तो। चलिए चलिए आज के पहले प्रश्न की शुरुआत करते हैं। ये बातें तो हम करते रहेंगे, बस आपकी सफलता ही हमारी प्राथमिकता है, ये ध्यान रखना। जितनी भी मेहनत हमें करनी पड़ेगी हम करवाएंगे, लेकिन आपकी सफलता हमारे लिए बहुत जरूरी है। यदि हमें दिन रात पढ़ाना पड़ा एग्जाम के टाइम में, यदि दिन रात पढ़ाना पड़ा तो वो भी पढ़ा देंगे। यदि हमें रात के समय में छः छः घंटे, पाँच पाँच घंटे, चार चार घंटे भी यदि पढ़ाना पड़ गया ना, तो वो भी पढ़ा देंगे। लेकिन हमें आपका बस सिलेक्शन चाहिए, सिर्फ आपका एक एक एम होना चाहिए सिलेक्शन। अपना एम ना तोड़ें, ध्यान ना भटकाएं कि आज ध्यान तो आपने किसी चीज के ऊपर लगा रखा है, कल वो ध्यान किसी चीज के ऊपर हो गया। ऐसा नहीं करें बिल्कुल भी। आप लगातार जुड़े रहें, लगातार देखते रहें और लगातार शेयर करते रहें इस वीडियो को। यदि आपको वीडियो अच्छी लगती है तो बात कर रहे हैं तो भाई साहब आप लगातार हमें जुड़े रहिए और लगातार मेहनत करिए, और लगातार आप मेहनत करेंगे ना तो आपकी मेहनत का फल अवश्य मिलेगा। और यह हम पूरे आश्वासन के साथ कह सकते हैं कि आप हमारे साथ में जुड़े हैं तो आपका सिलेक्शन लगभग, यदि आप मेहनत करते हैं हमारे साथ में तो आपका सिलेक्शन हम पक्का करवाएंगे। देखें देखिए अनुच्छेद 356 के तहत आपातकाल की घोषणा के बाद राज्य का शासन कौन चलाता है? यह कह रहा है कि अनुच्छेद जो 356 है, आर्टिकल 356 है, आर्टिकल 356 के तहत आपाल का सॉरी आपातकाल की घोषणा के बाद राज्य के राज्य का शासन कौन चलाता है? यह बोल रहा है कि जब राज्य के अंदर अनुच्छेद 356 लग जाता है, अनुच्छेद तीन लग जाता है तो राज्य का जो शासन है वो कौन चलाता है, ये पूछ रहा है। तो अनुच्छेद 356 है किससे संबंधित, पहले ये देखेंगे। एक बार देखें, देखिए आर्टिकल तीन सौ बावन, आर्टिकल तीन सौ बावन, आर्टिकल 356 और आर्टिकल 360। भाई एसएससी, ssc वाला है ना, यहां से एक क्वेश्चन हर एग्जाम में उठा लेता है। ssc का जो निकट भविष्य में सबसे पहले जो अब एग्जाम होगा वो दिल्ली पुलिस का होगा और दिल्ली पुलिस के अंदर ही आने की पूरी पूरी उम्मीद है। तो आप देखिएगा, ये कोशिश करिएगा। आर्टिकल 352 किससे संबंधित है, तो आपने याद रखना है राष्ट्रीय आपातकाल से संबंधित है। किससे संबंधित है? राष्ट्रीय आपातकाल से संबंधित है। राष्ट्रीय आपातकाल से दिख रहा है ना साइड में, राष्ट्रीय आपातकाल से। अनुच्छेद 356 के पॉइंट की बात करें तो ये किससे संबंधित है, तो आपने याद रखना है राष्ट्रपति शासन से। किससे संबंधित है? राष्ट्रपति शासन से। और आर्टिकल 360 के पॉइंट की बात करें तो किससे संबंधित है? वित्तीय आपात से संबंधित है। अमेरिका में वित्तीय आपात को किस नाम से जानते हैं? शटडाउन के नाम से जानते हैं। जब वहां पर शटडाउन होता है तो जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज है उनकी सैलरी वगैरह काट ली जाती है। जितने दिन शटडाउन रहेगा उतने दिन जो सरकारी कर्मचारी है उनकी सैलरी में भी कटौती होगी। तो याद रखिएगा वित्तीय आपात जो है यह आर्टिकल 360 के तहत लगता है, आज तक भारत में नहीं लगा है। आर्टिकल तीन सौ बावन, अनुच्छेद 352 राष्ट्रीय आपातकाल लगता है और अनुच्छेद 356 राष्ट्रपति शासन। तो यही एग्जामिनर जो है ssc वाला आपसे पूछ रहा है कि जब राज्य के अंदर राष्ट्रपति शासन लग जाता है, आर्टिकल 356 का प्रावधान शुरू हो जाता है, तो राज्य की वास्तविक सत्ता किसके हाथों में चली जाती है या राज्य का शासन कौन चलाता है? तो आप याद रखिएगा राज्यपाल चलाता है। कौन चलाता है? राज्यपाल चलाता है। तो ये चीजें आप बहुत अच्छे तरीके से, सटीक तरीके से याद रख सकते हैं। जब किसी राज्य के अंदर आर्टिकल 356 लग जाएगा, राष्ट्रपति शासन लग जाएगा, तो उस राज्य की सत्ता या उस राज्य की कमान है वो किसके हाथों में चली जाएगी भैया? तो याद रखिएगा राज्यपाल। लेकिन इसी के साथ में एक क्वेश्चन और बता देता है, एक क्वेश्चन ये बताने वाला है, हम बता देते हैं आपको कि जो राज्यपाल है, राज्यपाल बनने के लिए आयु कितना चाहिए? तो आपने याद रखना राज्यपाल बनने के लिए आयु चाहिए 35 वर्ष। भारत में तीन व्यक्ति ऐसे हैं जिनको बनने के लिए आयु चाहिए कितना? 35 वर्ष। राज्यपाल, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति। राज्यपाल, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति बनने के लिए आयु कितना चाहिए? तो आपने याद रखना है 35 वर्ष की आयु चाहिए। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से भारत की राजभाषा क्या है? भारत की राजभाषा आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से भारत की राजभाषा क्या है। अब हमने यहां पर निम्नलिखित बोला है तो निम्नलिखित बोले हैं तो हम ऑप्शन भी देंगे आपको। यदि हमने यहां पर निम्नलिखित बोला है तो हम आपको ऑप्शन भी देंगे। और ऑप्शन देखें, हिंदी या अंग्रेजी, अंग्रेजी, हिंदी, अंग्रेजी या उर्दू, देवनागरी लिपि में हिंदी। तो आप याद रखिएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा देवनागरी लिपि में हिंदी। एक बार क्वेश्चन को फिर से रिपीट करते हैं। क्वेश्चन क्या है कि भारत की जो राजभाषा है, भारत की राजभाषा क्या है, तो आप याद रखिएगा भारत की जो राजभाषा है, देखिए राष्ट्रीय भाषा के पॉइंट की बात नहीं कर रहे हैं, भारत की राजभाषा जो है वो राजभाषा कौन सी है, तो आपने याद रखना हिंदी भारत की राजभाषा है। याद रखना आपने। हिंदी दिवस के पॉइंट की बात करें, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। ये एक क्वेश्चन और क्लियर हो गया इसी के साथ में। देखिए एक क्वेश्चन तो आपने ये क्लियर कर दिया कि भारत की राजभाषा क्या है, हिंदी। दूसरा क्वेश्चन आपसे यहां पर ये क्लियर हो गया कि हिंदी दिवस कब मनाते हैं, तो 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाते हैं। दूसरा, हिंदी भाषा की जो लिपि है वो कौन सी है, तो आप याद रखिएगा देवनागरी लिपि है। आपसे पूछे कि हिंदी किस भाषा के अंदर लिखी जाती है, कौन सी लिपि के अंदर लिखी जाती है, तो देवनागरी लिपि के अंदर लिखी जाती है। कितने क्वेश्चन क्लियर हो गए? तीन क्वेश्चन क्लियर हो गए। चौथा क्वेश्चन आपने याद रखना, भारत की राष्ट्रीय भाषा हिंदी नहीं है, भारत की राजभाषा हिंदी है। चार क्वेश्चन क्लियर हो गए। लेकिन पांचवा क्वेश्चन आपने याद रखना, हिंदी भारत के कितने राज्यों के अंदर बोली जाती है? आठ राज्यों के अंदर। हिंदी भारत के कितने राज्यों के राज्यों में बोली जाती है, तो आप बताएंगे आठ राज्यों के अंदर। लेकिन यहां पर आठ आया है तो आठ से संबंधित ही एक पॉइंट का जिक्र करेंगे, और वो पॉइंट जो आपके दिल और दिमाग में बहुत अच्छे तरीके से, सटीक तरीके से बैठ जाएगा। यदि आपसे ये पूछता है कौन, ssc वाला या railway वाला, आपसे ये पूछता है, क्या पूछता है कि वो यदि आपसे क्वेश्चन करता है कि भारत का वह राज्य जिसके साथ में सबसे ज्यादा राज्य सीमा रेखा बनाते हैं, भारत का वह राज्य जिसके साथ में सबसे ज्यादा राज्य सीमा रेखा बनाते हैं, तो वो राज्य कौन सा आएगा, तो आप याद रखिएगा उत्तर प्रदेश। भारत का वह राज्य जिसके साथ में सबसे ज्यादा राज्य सीमा रेखा बनाते हैं, तो वह राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश के साथ में कितने राज्य लगते हैं? आठ राज्य। और हिंदी भारत के कितने राज्यों के अंदर बोली जाती है? आठ के ही अंदर हिंदी बोली जाती है। छह क्वेश्चन क्लियर हो गए ना। अब सातवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सातवां क्वेश्चन हिंदी से संबंधित आपने क्या क्लियर करना है, हिंदी का वर्णन कौन से आर्टिकल में मिलता है? तो हिंदी का वर्णन मिलता है 343 आई के अंदर हिंदी का वर्णन मिलता है, आर्टिकल 343 के अंदर, आर्टिकल 343 आई के अंदर, अनुच्छेद 343 आई के अंदर हिंदी का वर्णन मिलता है। लेकिन इसी के साथ में मेरे प्यारे भैया आपने याद क्या रखना है, क्वेश्चन ये नहीं पूछा जाता कि हिंदी का वर्णन कौन से आर्टिकल में मिलता है, क्वेश्चन ये नहीं पूछता है। क्वेश्चन ये पूछता है ssc वाला और railway वाला कि अनुच्छेद 343 आई किससे संबंधित है, तो भारत की राजभाषा हिंदी से संबंधित है। और इससे संबंधित है यदि हम अगला क्वेश्चन पढ़े, सेवंथ क्वेश्चन पढ़े, तो सेवंथ क्वेश्चन ये हो जाएगा, हिंदी को संविधान निर्मात्री सभा के द्वारा, हिंदी को संविधान निर्मात्री सभा के द्वारा कब अपनाया गया था? हिंदी को संविधान निर्मात्री सभा के द्वारा 14 सितंबर उन्नीस 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को संविधान निर्मात्री सभा के द्वारा अपनाया गया था। सभी क्वेश्चन हैं, इस क्वेश्चनों को आप साथ ही साथ में लिखिएगा, बेहतरीन तरीके के नोट्स बनाएं जो किसी के पास में आपको ना मिल पाए। यदि आप बेहतरीन तरीके के नोट्स बनाते हैं ना तो मार्केट में जितने भी बुकें आ रही है वो सभी बुकें आपके सामने फैल है। और ये नोट्स इसलिए बनाने के लिए, नोट्स इसलिए बनाने की बात, बात बार बार में हम ये बात बोलते हैं कि जब ssc वाला या रेलवे वाला कोई भी एग्जाम लेगा तो उस समय आप उस समय आप जो नोट्स बनाए हैं आपने अपने हाथों से, उन नोट्सों को दो तीन दिन पहले अच्छे तरीके से पढ़ लें। जब आप पढ़ेंगे तो पीछे जो आप वीडियो देख रहे हैं ये आपके माइंड में रिवाइज होने लगेगा, और रिवाइज हो गया जैसे ही आप कोई भी क्वेश्चन मिलेगा आप तुरंत उसका सटीक आंसर दे देंगे। तो आप याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आपने याद रखना बहुत अच्छे तरीके से। भारत की राजभाषा हिंदी, चौदह सितंबर को हिंदी दिवस, हिंदी की लिपि देवनागरी और हिंदी भारत की राजभाषा। हिंदी आठ राज्यों के अंदर बोली जाती है और हिंदी का वर्णन आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस आई में मिलता है और हिंदी को संविधान निर्मात्री सभा के द्वारा चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास के अंदर अपनाया गया था। बहुत अच्छे, चलिए बच्चे, चलिए भैया आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है? ये क्वेश्चन आपको आता होगा, ये क्वेश्चन आपको आता होगा, लेकिन इसी क्वेश्चन से और क्वेश्चन किस प्रकार निकलते हैं और इसी प्रश्न का अर्थ क्या होता है वो हम आपको बताएंगे। देखिए आपसे क्या पूछ रहा है, ये आपसे ये पूछ रहा है सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते जो शब्द आप देख रहे हैं बोर्ड के ऊपर, इसका अर्थ होता है हमेशा सत्य की विजय, हमेशा सच की विजय। तो याद रखिएगा, ये हम कह सकते हैं कि जो सच बोलेगा उसकी हमेशा विजय होगी। तो याद रखिएगा, सत्य सच जो है वो भाई साहब झूठा कभी भी नहीं हो सकता, सच तो सच ही रहता है। और सच देखिएगा हमेशा सत्य की जीत हुई है, ये याद रखिएगा, सत्य कभी पराजित नहीं हो सकता। तो सत्यमेव जयते का अर्थ होता है सदा सदैव सत्य की जीत या सदा सच की जीत होना, ये सत्यमेव जयते का अर्थ होता है। लेकिन इसी के साथ में हम आपसे ये बता देता है, हम आपसे ये बताना चाहते हैं कि सत्यमेव जयते ही ये कहां से लिया गया है। तो आपने याद रखना है मुंडको, मुंड सॉरी मुंडको उपनिषद से, मुंडको उपनिषद से लिया गया है। ये क्वेश्चन भी भाई बहुत बार एग्जाम में, प्रत्येक एग्जाम में आता है, सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं के अंदर पूछा जाता है। सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है? मुंडको उपनिषद से सत्यमेव जयते लिया गया है। लेकिन जो सत्यमेव जयते है भारत का राष्ट्रीय वाक्य है। भारत का यदि आपसे पूछे राष्ट्रीय वाक्य क्या है, भारत का यदि राष्ट्रीय वाक्य आपसे पूछता है एग्जामिनर, तो भारत का राष्ट्रीय वाक्य पूछे तो आप बताएंगे सत्यमेव जयते भारत का राष्ट्रीय वाक्य है। लेकिन इसी के साथ में आपने याद रखना सत्यमेव जयते जो है इसको प्रसिद्ध या इसको लोकप्रिय बनाने में किस व्यक्ति का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। देखिए यदि आपसे पूछे सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है, मुंडको उपनिषद से।
हमेशा सत्य की जीत इसका अर्थ होता है। सत्यमेव जयते भारत का राष्ट्रीय वाक्य है, लेकिन आपसे पूछे कि सत्यमेव जयते जो शब्द है, जो वाक्य है, इस वाक्य को लोकप्रिय बनाने में सबसे महत्वपूर्ण रोल अदा किस व्यक्ति ने किया था, तो आपने याद रखना है मदन मोहन मालवीय ने, पंडित मदन मोहन मालवीय ने। सत्यमेव जयते जो शब्द है इसको बहुत अच्छे तरीके से, बहुत बेहतरीन तरीके से लोकप्रिय बनाने का कार्य किसने किया था? पंडित मदन मोहन मालवीय। इसी के प्रयासों से ये शब्द प्रसिद्ध हुआ था, इसी के प्रयासों से ये शब्द लोकप्रिय हुआ था। हम बात बता दें आपसे, मदन मोहन मालवीय जी ये लगभग चार बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे, लेकिन ये कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे दूसरी बार 1918 में। और जब दूसरी बार 1918 के अंदर ये कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे मदन मोहन मालवीय जी, तो उसी समय इन्होंने इस शब्द को प्रसिद्धि प्राप्त करवाई थी, उसी समय इस शब्द को लोकप्रिय बनाया था। कौन सा शब्द? सत्यमेव जयते, जो उपनि-, मुंडक उपनिषद से लिया गया है। ये क्वेश्चन आपने नहीं पढ़ा होगा तो आप ये भी नोट कर लीजिए। चलिए, निम्नलिखित में से होम रूल मूवमेंट किसने शुरू किया था? ये आपसे पूछना चाहता है कि जो होम रूल लीग है वो किसने स्थापित किया था, किसने शुरुआत की थी। देखें एक बार क्या पूछना चाह रहा है आपसे। निम्नलिखित में से होम रूल लीग की स्थापना किसने की थी? तो यहां पर एक क्वेश्चन ये निकल कर आता है, होम रूल जो लीग बनी थी ये बनी कब थी? तो आपने याद रखना 1916 के अंदर होम रूल लीग बनी थी। होम रूल लीग की, की स्थापना 1916 के अंदर हुई थी। ये किसने की थी? तो आप याद रखिएगा एनी बेसेंट ने, एनी बेसेंट ने, एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक, याद रखिएगा इन दो, इन दो व्यक्तियों ने मिलकर की थी। होम रूल लीग की स्थापना कब हुआ था आपसे ये पूछता है ssc वाला या railway वाला, तो आप बताएंगे 1916 के अंदर। लेकिन होम रूल लीग की स्थापना हुआ कब था तो आपने बताना है 1916 में। और किसने किया था? एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक ने इसकी स्थापना की थी। देखिए एनी बेसेंट के यदि पॉइंट की बात करें तो कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष है, कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट 1917, याद रखना है कलकत्ता अधिवेशन। यदि आपसे पूछे कि कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन बनी थी तो कांग्रेस की जो प्रथम महिला अध्यक्ष है वो एनी बेसेंट बनी थी। और एनी बेसेंट किस अधिवेशन की? कलकत्ता अधिवेशन। और अधिवेशन कब हुआ था? 1917 में। 1917 की आपको चंपारण घटना भी याद होगी, महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह जो चंपारण के अंदर हुआ था। चंपारण जो बिहार के अंदर पड़ता है, और बिहार जो कहां पर पड़ता है, सॉरी बिहार की राजधानी क्या है? पटना है। वैसे बिहार भारत में पड़ता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखें एनी बेसेंट का ये क्वेश्चन आपने याद रखना है। उसके बाद में एनी बेसेंट की एक पुस्तक का नाम पूछ लिया जाता है, कॉमनवील।
कॉमन व्हील और न्यू इंडिया, कॉमन व्हील और न्यू इंडिया किसकी पुस्तक है? एनी बेसेंट की पुस्तक है, याद रखना आपने। लेकिन इसी के साथ में आप देख रहे हैं भारतीय असंतोष का जनक। भारतीय असंतोष का जनक किसे कहा जाता है? तो आपने याद रखना बाल गंगाधर तिलक को। भारतीय असंतोष का जनक, भारतीय असंतोष का जनक किसे कहते हैं? बाल गंगाधर तिलक को भारतीय असंतोष का जनक कहा जाता है। इसी के साथ में मेरे प्यारे भैया आपने ये याद रखना है, गरम दल का प्रमुख नेता हुआ करता था बाल गंगाधर तिलक। गरम दल का प्रमुख नेता कौन था? बाल गंगाधर तिलक हुआ करता था। और बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट ने मिलकर होम रूल लीग की स्थापना की थी। और ये होम रूल लीग की स्थापना कब की थी? 1916 के अंदर। बहुत अच्छे तरीके से, सटीक तरीके से ये सभी चीजें आप याद रखिएगा, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। चलिए चलिए नेक्स्ट पर्सन की तरफ बढ़ते हैं। एक बार बोर्ड को साफ कर दें तो आप लगातार बने रहिए और इस वीडियो को लगातार शेयर करते रहिए। लगातार शेयर करें भाई, शेयर करते रहिए। एक शेयर तो बनता है आपका, नहीं एक शेयर कर दीजिए। और वीडियो को हम ये आपसे फिर रिक्वेस्ट कर रहे हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। ज्यादा अपने आप में बादशाह ना बने, जीके का कोई अंत नहीं है। कभी ये सोचे दो चार क्वेश्चन आने लग गए तो ये सोचे कि हाँ आने लग गया, तो मेरे भाई जीके का कोई अंत नहीं है, जीके कभी भी समाप्त नहीं हो सकता, याद रखिएगा। तो आप ये चीजें ना सोचे कि हमें तो जीके आने लग गया, नहीं, जीके का कोई अंत नहीं है। वीडियो को एंड तक अवश्य देखें, क्या पता कोई क्वेश्चन जो आपने नहीं पढ़ा और वही क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए, ऐसा भी हो सकता है। वरना नोट्स जो आप बनाएंगे तो अच्छे तरीके के नोट्स बनाएं। देखें, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने। यह प्रसिद्ध नारा है, बोर्ड के ऊपर नहीं लिखेंगे। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने कहा था, एस सी बोस ने कहा था, तो याद रखिएगा। उसके बाद में निम्नलिखित में से भारत की अधिकतम उत्तरी अक्षांश क्या है? यह पूछ रहा है कि भारत का जो उत्तरी अक्षांश है वो क्या है। तो ये एक हम छोटा सा मैप बनाएंगे भारत का और उसके बाद देखेंगे अच्छे तरीके से, आप लगातार जुड़े रहिए। देखें, ऐसा मान लेते कि अपने पास में एक छोटा सा भारत है, ऐसा बहुत प्यारा है भारत अपना, नहीं उसी भारत के निवासी हैं हम और आप सभी, उसी भारत से हम बहुत अच्छे से प्यार भी करते हैं। हमारा भारत और किसी का भारत नहीं। ये देखिए, वाह गजब गजब, ये अपना एक छोटा सा भारत है, ऐसा ऐसा ही है ना, एक छोटा सा भारत है अपना। आपसे ये पूछ रहा है कि भारत का जो सबसे उत्तर के अंदर जो उत्तरी अक्षांश है, ये वाला आपसे पूछ रहा है कि जो उत्तरी अक्षांश है ये कितने डिग्री के ऊपर स्थित है। एक बार क्वेश्चन को फिर से रिपीट करते हैं, आप ध्यान से सुनिएगा। क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है निम्नलिखित में से भारत की अधिकतम उत्तरी अक्षांश क्या है। देखिए, भारत का दक्षिणी अक्षांश नहीं पूछा है, भारत का उत्तरी अक्षांश पूछ रहा है। एक बार हम अक्षांश और देशांतर के ऊपर थोड़ा सा फोकस डाल लेते हैं।
देखिए हमारे पास में ये एक पृथ्वी है, सॉरी थोड़ा सा सही बना लेते हैं। ऐसा मान लेते हैं कि अपने पास में ये एक पृथ्वी है और पृथ्वी के ऊपर इस प्रकार से जो रेखा खींची हुई है वो कौन सी रेखा है? देशांतर रेखाएं हैं। लेकिन इस प्रकार से जो रेखा खींची हुई है ये कौन सी रेखा है? तो आपने याद रखना है अक्षांश रेखा। कौन सी रेखा है? अक्षांश रेखा। जो इस प्रकार से खींची हुई है ये कौन सी रेखा? अक्षांश रेखा है। अक्षांश रेखा किसे कहते हैं? क्वेश्चन ये उठता है। पृथ्वी की सतह पर खींची गई वो काल्पनिक रेखा, पृथ्वी की सतह पर खींची गई वो काल्पनिक रेखा जिनका कार्य किसी भी स्थान की जलवायु का या मौसम का अध्ययन कराना है और जिनके बीच की दूरी समान है, याद रखिएगा, जो कभी भी आपस में नहीं मिलती है, क्या कहलाती है? अक्षांश रेखाएं कहलाती है। भारत का अक्षांशीय विस्तार यदि आपसे पूछता है कि भारत का जो लैटिट्यूडनल एक्सपेंशन है, यदि आपसे पूछता है भारत का अक्षांशीय विस्तार क्या है, ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, और यदि आपने ये पूरी वीडियो अच्छे तरीके से देखनी है तो ज्योग्राफी सीरीज के अंदर आप जाएं, हमारी जो ज्योग्राफी सीरीज है उसके अंदर ये चीजें देखें। तो देखिए भारत का अक्षांशीय विस्तार है वो यहां से शुरुआत होता है और भारत का अक्षांशीय विस्तार समाप्त यहां पर होता है। यदि भारत का अक्षांशीय विस्तार पूछे तो 8 डिग्री 4 मिनट से इसकी शुरुआत होती है, 8 डिग्री और 37 डिग्री 6 मिनट तक स्थित है। भारत का जो अक्षांशीय विस्तार 8 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट तक स्थित है। ये क्वेश्चन आपने बहुत अच्छे तरीके से याद रखना है। आपसे ये प्रश्न पूछ रहा है कि जो भारत का सबसे उत्तरी जो अक्षांश है वो कितने डिग्री के ऊपर स्थित है? 37 डिग्री 6 मिनट के ऊपर। ये आपने याद रखना है। और ये कितने डिग्री से शुरुआत होती है भारत की? 8 डिग्री 4 मिनट से। यदि भारत से आपको ये, आपसे ये पूछे कि भारत का अक्षांशीय विस्तार क्या है, 8 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट। और यदि देशांतरीय विस्तार आपसे पूछता है तो 68 डिग्री 7 मिनट से 97 डिग्री 25 मिनट। ये याद रखिएगा देशांतरीय विस्तार है। ये भारत का देशांतरीय विस्तार है और ये भारत का अक्षांशीय विस्तार है। दोनों पॉइंट अच्छे तरीके के, अच्छे तरीके से नोट कर लीजिए। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अफ्रीका को यूरोप से कौन सा समुद्र या सागर अलग करता है? अफ्रीका महाद्वीप को यूरोप से कौन सा सागर या समुद्र अलग करता है? ऑप्शन सुनिएगा, लाल सागर, मेडिटेरियन सागर, अटलांटिक सागर या पर्शियन खाड़ी। तो इसमें याद रखिएगा अफ्रीका को जो यूरोप से अलग करता है वो कौन सा है? मेडिटेरियन सागर। अफ्रीका को यूरोप महाद्वीप से कौन अलग करता है? तो कौन सा सागर या कौन सा समुद्र अलग करता है? तो मेडिटेरियन समुद्र अलग करता है। चलिए चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन गवर्नर जनरल ऐसे थे जिसने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति का प्रयोग किया था? चलिए एक बार बोर्ड को साफ कर देते हैं, उसके बाद में ये देखेंगे। ये क्वेश्चन बहुत मस्त क्वेश्चन होने वाला है, आपके दिल को झकझोर के रख देगा ये क्वेश्चन। बहुत अच्छे, दिल में ऐसा बैठेगा कि जिंदगी भर नहीं भूलेंगे, जिंदगी भर कोई भूलने का सवाल ही नहीं है। ये आपसे पूछ रहा है कि ऐसा कौन सा गवर्नर जनरल था जिसने डॉक्ट्रिन, ऐसा गवर्नर जनरल जिसने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति का प्रयोग किया था। डॉक्ट्रिन, ऐसा गवर्नर जनरल जिसने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति का प्रयोग किया था। तो सबसे पहले आपने याद रखिएगा डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स जो नीति का प्रयोग किया था, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति को जो अपनाया था वो गवर्नर जनरल कौन हुआ करते थे? तो आपने याद रखना है लॉर्ड डलहौजी। ये लॉर्ड डलहौजी आप अच्छे तरीके से इस व्यक्ति से वाकिफ होंगे। लॉर्ड डलहौजी वही व्यक्ति है जिसके शासनकाल में भारत में प्रथम ट्रेन चली थी, जिसके शासनकाल में भारत के अंदर प्रथम ट्रेन अठारह सौ तिरपन में मुंबई से थाने के बीच लगभग चौंतीस किलोमीटर, जिसका नाम ब्लैक ब्यूटी था, वो ट्रेन चली थी अठारह सौ तिरपन के अंदर। लेकिन अगले ही साल डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति का प्रयोग किया गया और डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति जिसका प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? लॉर्ड डलहौजी ने। घटना कब की है तो आप याद रखिएगा अठारह सौ चौवन की घटना है। अब डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति क्या थी? जो भी हिंदू राजा हुआ करता था और उस हिंदू राजा के यदि कोई भी पुत्र या कोई भी संतान नहीं थी, मतलब राजा की जब डेथ हो गई और उसके कोई भी संतान नहीं है, तो ये नहीं है उसके चाचा के, ताऊ के, मामा के, फूफा के किसी भी लड़के को बना दिया क्या शासक, ऐसा बिल्कुल भी नहीं चलता था। यदि किसी राजा के संतान नहीं है और उसकी किसी कारणवश डेथ हो जाती है तो उसकी पत्नी राजपाट संभालेगी, और यदि पत्नी वगैरह की भी डेथ हो गई तो राजपाट कौन संभालेगी? अंग्रेजी गवर्नमेंट राजपाट संभालेगी। वो राज्य किसके अधीन हो जाएगा? अंग्रेजी गवर्नमेंट के अधीन हो जाएगा। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति को एक बार फिर से हम क्या, क्या थी ये नीति और हम आपसे बता दें, देखें एक बार। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति के अंदर यह प्रावधान कर दिया था अंग्रेजों ने, यदि किसी भी राजा के संतान नहीं है, यदि किसी भी राजा के संतान नहीं है और उस राजा की डेथ हो जाती है तो ऐसा नहीं है कि वो अपने चाचा, ताऊ, मामा, फूफा या किसी को भी वो किसी के भी पुत्र को उठाकर शासक बना देगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। या तो उसकी संतान है तो वही शासक बनेगी, और यदि संतान नहीं है तो उस राज्य का विलय किसमें कर लिया जाएगा? ऑटोमेटिक वो राज्य ईस्ट इंडिया कंपनी में मिला लिया जाएगा। और ये याद रखिएगा, इस डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति का प्रयोग किसने किया था? लॉर्ड डलहौजी ने। घटना कब की? अठारह सौ चौवन की। लेकिन इसी के साथ में प्यारे स्टूडेंट आपने ये याद रखना है, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति के तहत सबसे पहला राज्य कौन सा हड़पा गया था? तो याद रखिएगा डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति के तहत जो सबसे पहला राज्य हड़पा गया था वो था सतारा। कौन सा था? सतारा। और घटना कब की? अठारह सौ चौवन की। और सतारा कहां पर पड़ता है तो आपने याद रखना है महाराष्ट्र। और महाराष्ट्र जिसकी राजधानी क्या है तो आपने याद रखना है मुंबई। वर्तमान में महाराष्ट्र की राजधानी है। पहले बॉम्बे के नाम से जाना जाता था या मुंबई था। उन्नीस सौ पिचानवे में बॉम्बे का नाम बदलकर या मुंबई का नाम बदलकर मुंबई कर दिया गया था। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति के तहत पहला राज्य जो हड़पा गया था वो सतारा था और पूरे भारत का पहला सैनिक स्कूल भी। यदि आपसे पूछे कि भारत में पहला सैनिक स्कूल कहां पर खुला था तो सतारा। इसी के साथ में आपने याद रखना है जो सतारा है वो कहां पर पड़ता है? महाराष्ट्र के अंदर पड़ता है। तो याद रखिएगा, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो नेक्स्ट पर्सन की तरफ देखें। नेक्स्ट पर्सन, फिल्म तारे जमीन पर, फिल्म तारे जमीन पर का निर्देशन किसने किया था? फिल्म आई थी एक दो हज़ार सात के अंदर जिसका नाम था तारे जमीन पर। तारे जमीन फिल्म है, उसका निर्देशन किसने किया था? आमिर खान ने। एक क्वेश्चन ये आमिर खान की एक फिल्म बहुत प्रसिद्ध हुई थी, एक फिल्म बहुत चली थी जिसका नाम था दंगल। और उस दंगल फिल्म में आमिर खान ने ए, किसका किरदार निभाया, किसका किरदार निभाया था? महावीर सिंह फोगाट का किरदार निभाया था। जो फोगाट बहनें हैं, जो हरियाणा के कलाली बलाली गांव से हैं, जो भिवानी के अंदर पड़ता है, याद रखिएगा उनके ताऊ वगैरह हैं जो कौन, तो याद रखिएगा महावीर सिंह फोगाट, उसी का किरदार निभाया था किसने? तो याद रखिएगा आमिर खान ने निभाया था। चलिए, तो ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। तारे जमीन पर दो हज़ार सात के अंदर एक फिल्म आई थी जिसका निर्देशन किसने किया था? आमिर खान ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वाओ नेक्स्ट तो और भी बेहतरीन क्वेश्चन है। भारत का प्रथम व्यक्ति जिसे नोबेल पुरस्कार मिला था। देखिए नोबेल पुरस्कार की जो शुरुआत हुई थी वो कब हुई थी? उन्नीस सौ एक में नोबेल पुरस्कार की शुरुआत हुई थी। नोबेल जो अवार्ड है, इस नोबेल अवार्ड की जो शुरुआत हुई थी वो कब हुई थी? उन्नीस सौ एक के अंदर। लेकिन इसी के साथ में आपने याद रखना है भारत का प्रथम व्यक्ति जिसको नोबेल पुरस्कार मिला था तो R N T, R N T मतलब रविंद्रनाथ टैगोर। भारत का प्रथम व्यक्ति जिसे नोबेल पुरस्कार मिला तो रविंद्रनाथ टैगोर। और रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? उन्नीस सौ तेरह में। और किस क्षेत्र में मिला था? तो आपने याद रखना साहित्य के क्षेत्र में। चार प्रश्न क्लियर कर दिए एक प्रश्न से। एक प्रश्न एग्जामिनर ने, ssc वाले ने और रेलवे वाले ने आपसे एक प्रश्न किया कि भारत का प्रथम व्यक्ति जिसे नोबेल पुरस्कार मिला, हमें आंसर नहीं पता, लेकिन हमने आपसे एक आंसर के बजाय चार आंसर बताए हैं। नोबेल पुरस्कार की शुरुआत हुई उन्नीस सौ एक में। प्रथम भारतीय जिसको नोबेल पुरस्कार मिला रविंद्रनाथ टैगोर को, कब मिला? उन्नीस सौ तेरह में। और किस क्षेत्र में मिला? साहित्य के क्षेत्र के अंदर मिला था। दूसरा भारतीय जिसको नोबेल पुरस्कार के नाम से नवाजा गया था, दूसरा भारतीय जिसको नोबेल पुरस्कार के नाम से नवाजा गया था सीवी रमन। और नोबेल पुरस्कार की राशि बढ़ा दी गई है, लगभग आठ पॉइंट कुछ करोड़ राशि कर दी गई है। फिक्स हम नहीं बता सकते क्योंकि डाटा अभी अभी जस्ट नया डाटा है और हम सोच रहे थे कि इसके ऊपर भी एक विशेष वीडियो बनाए जो आपके सामने ले लेकर आए। लेकिन आप याद रखिएगा नोबेल पुरस्कार, ये आप देख भी सकते हैं, करंट वगैरह का मुद्दा है, ये आप देख भी सकते हैं कि नोबेल पुरस्कार की जो धनराशि है वो धनराशि बढ़ा दी गई है और उस धनराशि में काफी इजाफा किया गया है। भारतीय रुपए के अनुसार यदि बात करें तो आठ पॉइंट कुछ करोड़ रुपए नोबेल पुरस्कार के तहत कर दिए गए हैं। तो दूसरा भारतीय सीवी रमन था जिसको फिजिक्स के क्षेत्र में मिला था और कब मिला था, तो आप याद रखिएगा 1930 के अंदर। इसको भाई साहब को रविंद्रनाथ टैगोर को कब मिला था, 1913 के अंदर साहित्य के क्षेत्र में मिला था। लेकिन रविंद्रनाथ टैगोर को किस नाम से जाना जाता है, गुरुदेव के नाम से। किस नाम से जाना जाता है, गुरुदेव के नाम से। रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव किसने कहा था, तो आपने याद रखना है महात्मा गांधी ने। और महात्मा गांधी को महात्मा किसने कहा था, तो आपने याद रखना है रविंद्रनाथ टैगोर ने। एक बार फिर से क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, नो डाउट, अच्छे तरीके से पढ़ें। रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव के नाम से जाना जाता है। रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव किसने कहा था, महात्मा गांधी ने। और महात्मा गांधी को महात्मा किसने कहा था, रविंद्रनाथ टैगोर ने। इसने तो मतलब अदला बदली की थी, इसने तो मतलब अपनी अदला बदली की थी कि भाई इस प्रकार से यदि तू मेरे से कहेगा तो हम भी तेरे से कहेंगे, ऐसा नहीं है कि आप बस हमारे से कहते रहो हम कुछ भी ना कहें, ऐसा नहीं है। तो क्रिया प्रतिक्रिया हुई थी वहां पर। तो रविंद्रनाथ टैगोर ने महात्मा गांधी को क्या कहा था, महात्मा कहा था। और याद रखिएगा महात्मा महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर ने महात्मा गांधी को महात्मा कहा था और महात्मा गांधी ने रविंद्रनाथ टैगोर को क्या कहा था, गुरुदेव। लेकिन इसी के साथ में आपने ये याद रखना है, इसी के साथ में आपने ये याद रखना है, ये दोनों महान शख्सियत, ये दोनों महान शख्सियत ऐसी है कि जिन्होंने जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद में दोनों ने अपनी उपाधियां लौटा दी थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 के अंदर हुआ था। उस समय पंजाब के गवर्नर माइकल ओ डायर थे और उस माइकल ओ डायर को उधम सिंह ने 1940 में गोली मारा था लंदन में, जो टेम्स नदी के ऊपर बसा है। लेकिन इसी के साथ में अपने याद क्या रखना है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद में महात्मा गांधी ने कौन सी उपाधि वापस कर दी थी, केसर ए हिंद। महात्मा गांधी ने उपाधि वापस कर दी थी केसर ए हिंद की। और इसने रविंद्रनाथ टैगोर के पॉइंट की बात करें, श्री रविंद्रनाथ टैगोर के पॉइंट की बात करें, तो इन्होंने नाइटहुड या सर की उपाधि वापस कर दी थी। कभी कभी सर की उपाधि पूछ लेता है तो कभी कभी नाइटहुड की उपाधि आ जाती है। ऐसा भी बताया गया है जिस व्यक्ति को नाइटहुड की उपाधि मिली है उनके नाम के आगे सर लगता है, ये आपने याद रखना। जिस व्यक्ति को नाइटहुड की उपाधि मिली होती है उनके नाम के आगे सर मिलता है। तो यदि पूछे कि जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद में रविंद्रनाथ टैगोर ने कौन सी उपाधि वापस की थी, गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने कौन सी उपाधि वापस की थी, नाइटहुड या सर की उपाधि। और इसी के साथ में आपने याद रखना महात्मा गांधी ने कौन सी उपाधि लौटाई थी, केसर ए हिंद। केसर ए हिंद महात्मा गांधी को किसने उपाधि दी थी, तो आपने याद रखना है अंग्रेजों ने दी थी जब महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से वापस लौटे थे 1915 में, उसके बाद में। तो ये क्वेश्चन आपने बहुत अच्छे तरीके से, सटीक तरीके से, लाजवाब तरीके से आप अपने नोट्स बनाते हुए चलिएगा, लिखते चलिएगा। फिर भी नहीं लिखते हैं तो दिमाग में लिख लीजिए, दिमाग में नहीं लिखते तो दिल में लिख दीजिए, और दिल में जो है ना उसको निकाल दीजिए। काफी दिनों से आपने उसको दिल में बसा लिया, आप दिल के अंदर नहीं बसाना। आप अब आप आज से और अभी से आपके दिल में जो बसेगी ना वो पढ़ाई बसेगी, आपके अंदर शिक्षा बसेगी, अच्छी शिक्षा बसेगी। तो जो भी दिल में है ना उसको निकाल दीजिए और आपके अंदर एक आग जलाइए, अपने अंदर सरकारी नौकरी की आग जलाइए। और वो सरकारी नौकरी की आग इतनी बेहतरीन होनी चाहिए कि सब कुछ बदल सकता है, लेकिन आपके अंदर की आग नहीं मिट सकती जब तक आपको सरकारी नौकरी ना मिले। तो आप अपने अंदर एक सरकारी नौकरी की आग जलाइए भैया, अपने अंदर सरकारी नौकरी की आग जलाएं, और वो आग इतनी बेहतरीन होनी चाहिए कि भाई साहब जब तक आप सरकारी नौकरी ना लगे ना तब तक आग वो बुझनी नहीं चाहिए। तो इस प्रकार से आप बहुत अच्छे तरीके से, लाजवाब तरीके से, सटीक तरीके से ये चीजें याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पर्सन, नेक्स्ट पर्सन है national sorry sorry Nelson Mandela. National बोल दिया, कोई बात नहीं है। नेल्सन जो मंडेला है, नेल्सन मंडेला ने निम्नलिखित में से किसके विरुद्ध संघर्ष किया था? आपको याद होगा, अच्छे तरीके से याद होगा, रंग भेद के विरुद्ध। किसके विरुद्ध किया था? रंग भेद के विरुद्ध। नेल्सन जो मंडेला है उसने किसके विरुद्ध अभियान किया था? तो रंग भेद के विरुद्ध। नेल्सन मंडेला है, ये अफ्रीका के राष्ट्रपति भी बने थे और चौरानवे से अठानवे तक लगभग ये राष्ट्रपति रहे थे। उन्नीस सौ चौरानवे से उन्नीस सौ अठानवे तक अफ्रीका के राष्ट्रपति रहे थे और काफी रंगभेद नीतियों के खिलाफ काफी इन्होंने संघर्ष किया था। किसने? नेल्सन मंडेला ने। चलिए आप देखिए वही क्वेश्चन जो हम आप थोड़ी देर पहले रिपीट कर रहे थे। जलियांवाला बाग हत्याकांड का मुख्य आरोपी, जलियांवाला बाग हत्याकांड का मुख्य दोषी जनरल ओडायर को किसने गोली मारी थी? जनरल ओडायर को गोली मारी गई थी 1940 में, और जनरल ओडायर को गोली मारी थी लंदन में, और जनरल ओडायर को गोली किसने मारी थी? उधम सिंह ने। उधम सिंह ये बताता है कि जनरल ओडायर हमारे सामने काफी बार आए थे, लेकिन ऐसा मौका नहीं मिला कभी कि जनरल ओडायर को गोली से मार दें। मौका मिलते ही उसने 1940 में गोली मार दी थी। देखिए जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था 1919 में और गोली मारी गई थी 1940 में, मतलब अपने अंदर 21 साल तक आग जला कर रखी थी। तो आप तो सरकारी नौकरी की आग बस एक साल जला लीजिए, सरकारी नौकरी मिल जाएगी। 21 साल तक उसके शरीर के अंदर आग जलती रही थी कि हम बदला लेंगे, और उसने मारा था किसको? जनरल माइकल ओ डायर को। कहां पर? लंदन में। और क्वेश्चन ये भी पूछ लेता है जीके के अंदर कि लंदन कौन सी नदी के ऊपर स्थित है, तो आप बताएंगे कि लंदन जो है वो टेम्स नदी के ऊपर स्थित है। कौन सी नदी के ऊपर? टेम्स नदी के ऊपर। चलिए बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। चलिए भैया आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने, निम्नलिखित में से किसने टेस्ट टेस्ट ऑफ माय लाइफ, निम्नलिखित में से किसने टेस्ट ऑफ माय लाइफ पुस्तक लिखी थी? निम्नलिखित में से किसने टेस्ट ऑफ माय लाइफ पुस्तक लिखी थी? तो युवराज सिंह। किसने लिखी थी? युवराज सिंह ने। टेस्ट ऑफ माय लाइफ किसकी रचना है? युवराज सिंह की रचना है। बहुत अच्छे। चलिए, निम्नलिखित में से भारतीय मिसाइल टेक्नोलॉजी का पिता किसे कहा जाता है? निम्नलिखित में से भारतीय मिसाइल टेक्नोलॉजी का पिता किसे कहा जाता है? मतलब आपसे ये पूछ रहा है कि मिसाइल टेक्नोलॉजी का पिता किसे कहते हैं, तो आप सभी इस चीज से वाकिफ होंगे, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को भारत में मिसाइल टेक्नोलॉजी का पिता कहा जाता है। आपसे ये क्वेश्चन फिर रिपीट करता है, भारत में मिसाइल टेक्नोलॉजी का पिता किसे कहा जाता है? तो आप बताएंगे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को मिसाइल टेक्नोलॉजी का जनक माना जाता है। एपीजे अब्दुल कलाम जिसे मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। Wings of fire, wings of fire किसकी रचना है? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की रचना है। एक बार फिर से देखिए, मिसाइल टेक्नोलॉजी का जनक डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम है। और याद रखिएगा, भारत में मिसाइल मैन के नाम से किसे जाना जाता है? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को जाना जाता है। और विंग्स ऑफ फायर किसकी रचना है? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की रचना है। लेकिन इसी के साथ में प्यारे भैया आपने ये याद रखना है कि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम 2002 से लेकर 2007 तक भारत के राष्ट्रपति भी रहे थे। इसी के साथ में आपने ये याद रखना है। चलिए चलिए नेक्स्ट पर्सन जो है वो देखें, निम्नलिखित में से कौन व्यक्ति योजना आयोग का अध्यक्ष होता था? योजना आयोग जो वर्तमान में नीति आयोग में तब्दील हो चुका है, NITI Aayog national institution transforming for India, याद रखिएगा। देखिए जो योजना आयोग है, इस योजना आयोग का जो गठन हुआ था, योजना आयोग, योजना आयोग के पॉइंट की बात करें तो योजना आयोग बना था 15 मार्च 1950 के अंदर। 15 मार्च 1950 के अंदर योजना आयोग बना था। ये पूछ रहे कि योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता था, तो जो भारत का तत्कालीन प्रधानमंत्री रहेगा, प्राइम मिनिस्टर रहेगा, वो योजना आयोग का अध्यक्ष रहेगा। तो याद रखिएगा, जिस समय जो प्रधानमंत्री था उस समय जो भी एग्जाम्स हुए हैं और उसके अंदर जो पूछा गया है कि योजना आयोग का अध्यक्ष वर्तमान कौन है, तो जो प्रधानमंत्री वही योजना आयोग का अध्यक्ष होगा। लेकिन योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन बने थे, तो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष भी कौन बने? पंडित जवाहरलाल नेहरू बने थे। इसी के साथ में आपने याद रखना है योजना आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे, तो आपने याद रखना है गुलजारी लाल नंदा। ये योजना आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष थे। और गुलजारी लाल नंदा संग्रहालय के पॉइंट की बात करें तो हरियाणा का एक जिला पड़ता है कुरुक्षेत्र, उसके अंदर गुलजारी लाल नंदा संग्रहालय है।
योजना आयोग जिसका गठन हुआ 15 मार्च 1950 में, योजना आयोग का अध्यक्ष होता था प्रधानमंत्री। योजना आयोग वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? नीति आयोग। योजना आयोग को कब समाप्त किया गया था? तो याद रखिएगा योजना आयोग समाप्त हुआ था 15 अगस्त 2014 के अंदर। और नीति आयोग की शुरुआत कब हुई थी? 1 जनवरी 2015 के अंदर नीति आयोग की शुरुआत हुई थी। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, लाजवाब क्वेश्चन है, किसी प्रकार का कोई दिक्कत आएगा नहीं। नीति आयोग का वर्तमान में अध्यक्ष पूछ ले तो आप क्या बताएंगे? नीति आयोग का वर्तमान अध्यक्ष आपसे पूछ लेता है ssc वाला या railway वाला कि नीति आयोग का वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, बता देना क्या अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र मोदी नहीं, श्री नरेंद्र मोदी। कौन है? नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी कहां से सांसद है? वाराणसी से। वाराणसी कौन सी नदी के ऊपर पड़ता है? गंगा। तभी तो कहते हैं मुझे गंगा मां ने बुलाया है। नहीं, वाराणसी जो है वो कहां पर पड़ता है? उत्तर प्रदेश में, जो गंगा नदी के ऊपर स्थित। चलिए, बहुत अच्छे। निम्नलिखित में से भारत का सर्वो सर्वोपरि विधि अधिकारी कौन होता है? यह आपसे पूछना चाहता है कि भारत का जो सर्वोच्च विधि अधिकारी है, सर्वोपरि सर्वोपरि विधि अधिकारी है, वो कौन होता है? Attorney general. कौन होता है? Attorney general. भारत का जो अटॉर्नी जनरल है वो भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी होगा। चलिए अब लास्ट पर्सन की तरफ, सॉरी, अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस दिन सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है? एक बार बोर्ड को साफ कर लेते हैं और बोर्ड को साफ करें उस समय तक आप वीडियो को शेयर कर दीजिए, जल्दी से जल्दी वीडियो को शेयर करते रहें साथ के साथ में। चलिए चलिए भैया नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी डेट है। देखिए ये बात यदि आपको किसी को बुरा भी लगती है ना कि वीडियो को शेयर कर दीजिए, तो मेरे भाई शेयर आप रहने दीजिएगा, बस आप पढ़ लीजिए। यदि किसी को दिल में लगती है कि सर तो ये कह रहे हैं कि हर 10-15 मिनट में ये कह देते हैं कि वीडियो को शेयर कर दे, यदि किसी को बुरा लगती है तो शेयर मत करें, किसी को बुरा लगती है तो वो ना करें शेयर, लगातार आप बस पढ़ लें, आप पढ़ लें, लगने के बाद में शेयर कर देना, नौकरी लगने के बाद। देखें ये पूछ रहा है कि सेना दिवस कब मनाया जाता है, सेना दिवस कब मनाया जाता है आपसे पूछ रहा है, तो याद रखिएगा जो आर्मी डे है वो कब मनाया जाता है? 15 जनवरी को। याद रखिएगा थल सेना दिवस मनाया जाता है 15 जनवरी को। लेकिन इसी के साथ में आपसे यह भी पूछ सकता है कि एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है, वायु सेना दिवस एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है। तो आज ऐसा एयरफोर्स डे बताएंगे आप जिंदगी में सब कुछ भूल जाएंगे, लेकिन एयरफोर्स डे नहीं भूलेंगे।
एयरफोर्स डे यदि आपसे पूछता है, वायुसेना दिवस आपसे पूछता है, तो आपके माइंड में ये रहना चाहिए वायुसेना दिवस मनाया जाता है 8 अक्टूबर को। अब 8 अक्टूबर कैसे याद रखना है, तो आपने याद रखना एयरफोर्स में जो वर्ड है टोटल कितने वर्ड हैं, 8, तो 8 तो डेट हो गई। लेकिन भाग्यवश कई बार होता क्या है, आपके भाग्य के कारण कई बार होता क्या है कि 8 वाला ऑप्शन एक ही मिलता है। अब, अब आगे आपको ये नहीं पता कि अक्टूबर नवंबर दिसंबर ये नहीं पता है, लेकिन आपको ये पता लग गया कि 8 है तो 8 वाला ऑप्शन एक मिल गया, तो आपका आंसर ठीक हो गया और आपका एक नंबर एक सिलेक्शन दे सकता है आपको। लेकिन आपसे यदि पूछ भी ले कि आगे 8 वाले 3 ऑप्शन मिल जाए कि सभी के आगे 8 8 हो, तो इस 8 में आप 2 जोड़ देना, 8 में 2 जोड़ेंगे तो 10वां तो मंथ हो जाएगा और डेट कितनी हो जाएगी, 8 डेट हो जाएगी। 8 तारीख और 10वां महीना क्या मनाया जाता है, एयरफोर्स डे। याद रखेंगे सटीक तरीके से, आज के बाद में कभी नहीं बोलेंगे, ये प्रोमिस करें आप। देखिए एयरफोर्स डे, एयरफोर्स में आपने याद रखना है 8 वर्ड है तो 8 तो तारीख हो गई, याद रखना बहुत अच्छे तरीके से, एयरफोर्स में 8 वर्ड 8 तारीख हो गई। अब नेक्स्ट पर्सन आता है नेवी डे। नेवी डे कब मनाया जाता है, तो देखिए नेवी में जो हमारी नेवी है, <clears throat> नेवी डे वो कब, नौसेना दिवस कब मनाते हैं, तो याद रखिएगा नेवी में वर्ड कितने हैं, 4, तो 4 तो तारीख हो गई। नेवी में वर्ड 4 है तो 4 तो डेट हो गई है। यदि आपसे मंथ पूछे तो 4 में से 1 घटा के इसको मल्टीप्लाई कर देना, four into three is equal to twelve, तो कौन सा मंथ हो गया, दिसंबर। तो याद रखिएगा 4 दिसंबर को क्या मनाते हैं, नेवी डे मनाते हैं। देखिए बस आप ये तरीका याद रखिएगा, नेवी में वर्ड 4 है, इसको 3 से मल्टीप्लाई कर देना, 12वां महीना हो जाएगा। तो 4 दिसंबर को मनाते हैं नेवी डे और 8 अक्टूबर को क्या मनाते हैं, एयरफोर्स डे। और भारतीय थल सेना दिवस कब मनाते हैं, 15 जनवरी। इसकी कोई ट्रिक वगैरह हमें मिली नहीं है। चलिए चलिए नेक्स्ट पर्सन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से भीमसेन जोशी किससे संबंधित है? निम्नलिखित में से भीमसेन जोशी किससे संबंधित है? फिल्म से, सरोद से, कथक से या गायन से? तो याद रखिएगा भीमसेन जोशी का संबंध है गायन से। चलिए नेक्स्ट पर्सन की तरफ बढ़ते हैं। संसदीय चुनाव में उम्मीदवार की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? ये पूछ रहा है कि जो सांसद वगैरह बनते हैं, लोकसभा के सांसद वगैरह बनते हैं, उन चुनावों में उम्मीदवार की आयु कितना होनी चाहिए? तो उम्मीदवार की जो संसदीय चुनाव है, यदि आपसे क्वेश्चन फिर कभी रिपीट कर ले ssc वाला या railway वाला, कि संसदीय चुनाव जो है उन चुनावों में उम्मीदवार की आयु कितनी होनी चाहिए, तो आप बहुत बेहतरीन तरीके से लगभग एक सेकंड के अंदर आप आंसर दे दीजिएगा, 25 वर्ष। देखिए जीके के जो प्रश्न है ना, इसके आंसर जीके के लिए आपको मिलेगा 50 मिनट, 50 मिनट 40 मिनट जीके के लिए, तो ये कोई है 40 मिनट, मात्र 10 मिनट में जीके के क्वेश्चन हो जाने चाहिए सभी क्वेश्चन, 10 भी हमने ज्यादा बता दिया। संसदीय चुनाव जिसके लिए आयु चाहिए 25 ईयर, याद रखिएगा 25 वर्ष आयु होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट पर्सन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे?
अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जब हुई थी तो उस समय भारत के गवर्नर जनरल कौन हुआ करते थे? Lord Canning. Lord Canning Bharat के प्रथम गवर्नर, सॉरी, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गवर्नर जनरल थे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत के गवर्नर जनरल हुआ करते थे प्रिय भैया कौन? तो याद रखिएगा लॉर्ड कैनिंग। लेकिन इसी के साथ में ssc वाला आपसे क्वेश्चन कर सकता है, रेलवे वाला आपसे क्वेश्चन कर सकता है, और वो क्वेश्चन क्या कर सकता है? वो क्वेश्चन ये करेगा कि भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था। भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? Lord Canning. अब ssc वाला और रेलवे वाला थोड़ा सा माइंड अपनाएगा और अपने माइंड के हिसाब से क्वेश्चन क्या पूछेगा कि भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग, भारत का प्रथम सॉरी भारत का अंतिम गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग और भारत का प्रथम वायसराय कौन हुआ करते थे? Lord Canning. लेकिन भारत का अंतिम वायसराय कौन हुआ करते थे? लॉर्ड माउंटबेटन। और स्वतंत्र भारत के प्रथम तथा अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल कौन हुआ करते थे? चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य हुआ करते थे। बहुत अच्छे तरीके से, लाजवाब तरीके से, बेहतरीन तरीके से याद रखिएगा। चलिए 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 नेक्स्ट पर्सन की तरफ बढ़ते हैं। बुद्ध किस वंश से संबंधित था? भगवान जो बुद्ध है, भगवान बुद्ध या महात्मा बुद्ध जो है वो कौन से वंश से संबंधित था, यही पूछ रहा है। तो याद रखिएगा शाक्य वंश से। भगवान बुद्ध या महात्मा बुद्ध कौन से वंश से संबंधित हुआ करते थे? शाक्य वंश से संबंधित हुआ करते थे। चलिए नेक्स्ट पर्सन, राय पिथौरागढ़। राय पिथौरागढ़ किले का निर्माण किसने करवाया था? राय पिथौरागढ़ किले का निर्माण किसने करवाया था? देखिए राय पिथौरा, राय पिथौरागढ़ का जो किला है, ये राय पिथौरागढ़ किला जिसका निर्माण किसने करवाया था, तो आपने याद रखना पृथ्वीराज चौहान। पृथ्वीराज चौहान। राय पिथौरागढ़ के किले का निर्माण किसने करवाया था? पृथ्वीराज चौहान। पृथ्वीराज चौहान की जीवनी का नाम बताइए। पृथ्वीराज चौहान की जो जीवनी है वो कौन सी है? पृथ्वीराज रासो। और पृथ्वीराज रासो जो किसने लिखी थी? चंद्रबरदाई ने लिखी थी। याद रखिएगा चंद्रबरदाई जिसका संबंध हरियाणा के हिसार से है। बहुत अच्छे तरीके से, लाजवाब तरीके से, सटीक तरीके से याद रखिएगा कि जो पृथ्वीराज रासो है ये किसने लिखी थी? पृथ्वीराज चौहान के जीवन के ऊपर चंद्रबरदाई ने, और पृथ्वीराज चौहान जिसने राय पिथौरागढ़ के किले का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट प्रश्न है, भूदान आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? भूदान आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? तो आचार्य विनोबा भावे ने। आचार्य विनोबा भावे ने भूदान आंदोलन की शुरुआत की थी। भूदान आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? आचार्य विनोबा भावे ने इसकी शुरुआत की थी। और ये घटना कब की है? उन्नीस सौ इक्यावन की। भूदान आंदोलन कब से शुरू हुआ? उन्नीस सौ इक्यावन से शुरुआत हुआ था। और ये भूदान आंदोलन जिसकी शुरुआत किसने की थी? आचार्य विनोबा भावे ने इसकी शुरुआत की थी। और नेक्स्ट प्रश्न है, भूदान आंदोलन हो गया। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? भगत सिंह ने। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? भगत सिंह, जिसकी याद में 23 मार्च को क्या मनाते हैं? शहीदी दिवस मनाया जाता है। चलिए, कथकली किस राज्य के अंदर, कथकली जो नृत्य है वो किस राज्य के अंदर किया जाता है? कथकली, कैसे कथकली और कैसे ही केरल, याद रखना है। कथकली नृत्य आपसे पूछता है कि कथकली नृत्य कौन से राज्य के अंदर किया जाता है, तो कैसे कथकली और कैसे केरल। कथकली जो है वो केरल के अंदर किया जाता है। और आज का लास्ट प्रश्न जो है वो देखें, किन दो महासागरों को, किन दो महासागरों को पनामा नहर जोड़ती है? प्रशांत और एटलांटिक महासागर को। किन दो महासागरों को कौन सी नहर जोड़ती है? पनामा नहर। ये पूछ रहा है कि पनामा नहर है, पनामा नहर ये किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो याद रखिएगा प्रशांत और एटलांटिक महासागर को कौन सी नहर जोड़ती है, तो आप याद रखिएगा पनामा नहर। आपसे पूछे कि पनामा नहर जो है, ये पनामा नहर जिसकी लंबाई कितनी है, तो आप बताएंगे सत्तर, सतहत्तर पॉइंट एक किलोमीटर। देखिए एक बार फिर से रिपीट करते हैं कि पनामा नहर है ये कौन से दो महासागरों को जोड़ती है? प्रशांत, प्रशांत और अटलांटिक महासागरों को जोड़ती है। पनामा नहर जिसकी लंबाई है सतहत्तर पॉइंट वन, स-, अ, सेवेंटी सेवन पॉइंट वन किलोमीटर, सतहत्तर पॉइंट एक किलोमीटर इसकी लंबाई है। पनामा नहर कब बनी थी, तो आपने याद रखना है 1914 के अंदर पनामा नहर बनाई गई थी। उन्नीस सौ चौदह, 1914 के अंदर पनामा नहर बनी थी, लेकिन 2000 तक या 2000 से पहले, 2000 तक या 2000 से पहले इस नहर के ऊपर अधिकार हुआ करता था अमेरिका का, और 2000 के बाद में इस नहर के ऊपर अधिकार हो गया कौन से देश का? पनामा का। तो ये सटीक तरीके से सभी प्रश्न आप याद रखिएगा। ये आज का लास्ट प्रश्न था। और प्यारे भैया, प्यारे स्टूडेंट हमारे साथ में लगातार इसी प्रकार जुड़े रहे। और यदि आपको वीडियो हमारी पसंद आती है तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करें। वीडियो को लगातार शेयर करते रहे। आपका एक शेयर किसी अन्य व्यक्ति की जिंदगी बना सकता है। आपकी तो जिंदगी बन जाएगी, लगातार वीडियो देखते रहिए, लेकिन आपका एक जो शेयर है वो किसी अन्य व्यक्ति की जिंदगी भी बना सकता है। तो आप लगातार हमारे साथ में बने रहें और वीडियो कोई भी हो, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। हमारी जो भी वीडियो है उस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें, बहुत ज़्यादा आपको फायदा होगा, ये हम पूरे दावे के साथ में कह सकते हैं। तो ये चीज़ें आप याद रखिएगा। चलिए मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।